फीवर केसेस में क्या चीज को इंपॉर्टन्स देना है कौन से चीज को इंपॉर्टन्स नहीं देना है आप बहुत परेशान है तो ये वीडियो लास्ट तक देखिए और शेर कीजिए आपके सभी दोस्तों के साथ है् so देखिए क्या होता है कि framework मन सबसे इंपॉर्टन चीज होता है थर्स्त द्यन सबसे इंपॉर्टन्स चीज होता है की present mental state एगर आपेद्टन चीज यह होता है कि उसका सर्दी है खाशी है फिवर है देन यू थिंक अबोट इलमेंट्स फेक्टर और प्रिस्क्रेब रश्टॉक्स वो बोल रहा है सर मैं सुबह सुबह पाच बजे निकला और बहुत थंडी थी बहुत सारा थंडी लगा उसके बाद फिवर सर्दी हो गया थिंक अबोट डलका माना लाइक देट आप यू नीड तो फाइंड आउट दी कॉज वोल रहा है दोक्तर साहब मेरा पेट खराब है और मैंने कुछ आम बहुत जादा खा लिया उसके बाद मुझे इंडाइजेशन हो रहा है उसके वज़से फिवर आ रहा है थिंक अबोट दियर ने सीपर ने रिमेड सो नबरन लॉन पॉजच ट्राइड लू एफिवर तुहित ट्री खेल उद्यास दिविर भीवर इल्स बीटिंज सिव मॉटिस अन्हा इमकू के थंडी जादा बज रहाए उसको बखरी आपओंछा में सान्य हो रहा हिन also Acadquila शिव ठीव उसके बाद में see the appearance, see the discharges and see the mental state and somewhere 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 you will get some clue to prescribe a remedy for fever and day जिजक बगर डरे बस अपना दवाई दे दो तो आपको क्या होगा उससे कौन और आपको समझेगा कि आपकी दवाई कुछ काम किया है या नहीं किया है तो बस दवाई देख के देखो मेरे दोस्त तभी तो आप practitioner बनोगे और बिदॉर कि हम लोग बहए वो डॉक्तर को अडbuild अरे आप काम practicing कीशा चल रहे डोक्तर सÁब अरे वकील साब आपका practice कैसा चलरे इसका मीणिंग यह है कि आप जो काम करे आप जो काम करे रहे जा जावत जाले रेकी बष्याज नेहाँ करेकीजेचे कार दूब mu